अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। जी तो नाज़रीन, मैंने आप लोगों के साथ पहले भी eyes makeup के काफ़ी ज़्यादा रिव्यू शेयर किए हैं, यानी कि ब्राइडल eye makeup party के लिए, वलीमे के लिए और मेहंदी के लिए। लेकिन आज जो मैं आप लोगों के साथ मेकअप का रिव्यू शेयर करूँगी वो है सॉफ्ट eyes makeup, यानी कि आप लोग जो गर्मियों में समर्स के लिए कि कैसे आप लोग अपने आइज़ पर मेकअप कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को डिमी पर इसलिए मेकअप करना सिखाती हूँ कि आप लोग इस पर इजीली सीख सकते हैं। डेली तो हम किसी की आइज़ पर मेकअप नहीं कर सकते, तो आप लोगों ने एक डिमी बाय कर लेनी है beginners के लिए। जो लोग eyes makeup वगैरह सीखना चाहते हैं वो लोग डिमी को बाय कर लें, ये इतनी महंगी भी नहीं है और इजीली हम लोग जब भी इस पर मर्ज़ी किसी तरह का मेकअप सीख सकते हैं। तो आज का जो मेकअप है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत ही खूबसूरत है और बहुत सिंपल सा है। ये आप लोग गर्मियों में इजीली कर भी सकते हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने जो आइज़ कॉर्नर पे है वो ब्लैक कलर का शेड यूज़ किया है और उसके बाद आप लोगों ने जो गोल्डन कलर है वो अपनी जो लिड एरिया पे उस पर गोल्डन कलर को अच्छे तरीके से मेंटेन कर लेना है, यानी कि उसको अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर लेना है। उसमें आप लोगों को ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए, आप लोगों की जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होगी उतना ही अच्छा आपका eyes makeup होगा। तो ये आप लोग किसी पार्टी फंक्शन में भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि किसी पार्टी फंक्शन में जाते हुए भी इस मेकअप को कर सकते हैं और कहीं वलीमे वगैरह पर जाना हो या मेहंदी का फंक्शन हो, किसी तरह का फंक्शन हो, आप लोग ये यूज़ कर सकते हैं। इस, इसलिए मैंने इसको सो, थोड़ा सा सॉफ्ट रखा है और बहुत ही लाइट से कलर इसमें यूज़ किए हैं ताकि इसमें कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो कि आपको ज़्यादा ये डार्क फील ना हो। तो उसके बाद आप लोगों ने eyeliner ले लेना है। मेरे पास पेंसिल वाला eyeliner है क्योंकि जो डिमी पर eyeliner लगाना है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है आम रूटीन की निस्बत, यानी कि जब हम आइज़ पर eyeliner जब यूज़ करते हैं तो वो काफ़ी ईजी होता है हमारे लिए। जब डिमी पर हमने eyeliner यूज़ करना होता है तो आप लोग जेल वाला eyeliner यूज़ किया करें या मार्कर वाला eyeliner यूज़ किया करें, तो <clears throat> ये काफ़ी इजीली आप लोग इसको लगा सकते हैं। उसके बाद आप मैंने इस पर लैशेज़ को लगाया है और ये आप लोग अब नीचे से जो हमारा आइज़ का जो निचले वाला हिस्सा है हम लोग उस पर भी थोड़ा सा जो ब्राउन कलर है उसको लगा लेंगे। और आइज़ के अंदर आप, अगर आप लोगों के पास वाइट कलर की पेंसिल है तो वाइट कलर की यूज़ कर लें। अगर आपके पास ब्लैक कलर का मतलब काला काजल है तो वो लोग वो यूज़ कर सकते हैं। जो लिड नीचे वाला लिड एरिया है उसका आइज़ का, तो हम लोग उस पर ब्राउन कलर थोड़ा सा यूज़ करेंगे ताकि वो बिल्कुल ही हमारे मेकअप के साथ मैच हो जाए। जी तो नाज़रीन, ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। मैं नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें और अपनी दुआओं में भी याद रखा करें। अल्लाह हाफिज़।